हेलो दोस्तों, S4SUREN के चैनल पे मैं सुरेन आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूं। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए एक और नई प्लेलिस्ट लेकर के आया हूं और इस प्लेलिस्ट में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं WordPress को लेकर के। दोस्तों इस कंप्लीट प्लेलिस्ट के अंदर हम लोग बात करेंगे WordPress क्या होता है, WordPress को कैसे हम लोग इंस्टॉल करते हैं, दोस्तों WordPress को यूज करते हुए किस तरीके से हम लोग यहाँ मिनटों के अंदर अपनी वेबसाइट्स को बना सकते हैं और इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें हैं जैसे कि WordPress के अंदर किस टाइप से आप लोग पोस्ट क्रिएट कर सकते हैं, कैसे अपने मेन्यूज क्रिएट कर सकते हैं, कैसे आप लोग अपने पेजेस क्रिएट कर सकते हैं, किस तरीके से दोस्तों आप लोग अपनी थीम्स को चेंज कर सकते हैं, कैसे आप अलग अलग प्ले आपके पास जो प्लगइन्स हैं उनको आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो बहुत सारे पॉइंट्स हम लोग यहाँ डिस्कस करेंगे इस कंप्लीट प्लेलिस्ट के अंदर। लेकिन दोस्तों आज मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप लोग अपने कंप्यूटर के अंदर जो है वो WordPress को इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों WordPress जो है आप लोग जानते होंगे कि WordPress जो है वो एक पीएचपी सपोर्टेड या कह सकते हैं पीएचपी बेस्ड अपने पास जो है एक सीएमएस होता है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है आपको पीएचपी को चलाने के लिए जैसे हम लोग अपाचे एंड माईएसक्यूएल को यूज करते हैं तो वैसे ही दोस्तों यहाँ पर भी हम लोग जो है वो xampp को यूज करते हैं। इनकेस दोस्तों अगर आपको पीएचपी का थोड़ा बहुत भी आइडिया तो आप अच्छे से जानते होंगे कि आपको Server चाहिए, और अगर दोस्तों आपको नहीं भी आइडिया तो मैं आपको यहाँ बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप अपने कंप्यूटर सिस्टम के अंदर अपने Server को क्रिएट कर सकते हैं, अपने माईएसक्यूएल को इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि आगे आने वाले सभी वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। दोस्तों पहले हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं कि आखिर WordPress होता क्या है। तो WordPress के बारे में देखेंगे तो दोस्तों WordPress is a content management system, जिसको हम लोग सीएमएस भी कहते हैं। किस तरीके से आपके कंटेंट को मैनेज करना है वो इस सिस्टम में, इस सॉफ्टवेयर को पता है। तो WordPress क्या हो गया? WordPress is a CMS that allows you to host and build website, जिसके थ्रू आप लोग अपनी वेबसाइट्स को बिल्ड कर सकते हैं, साथ में आप उसको होस्ट कर सकते हैं। WordPress contains plugin architecture and a template system, so you can customize any websites to fit your business, blog, portfolio और ऑनलाइन स्टोर। तो दोस्तों WordPress जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत इजी टॉपिक है, जहां आप कुछ ही मिनटों में अपनी वेबसाइट्स को बना सकते हैं। और अगर आप इसको पूरा अच्छे से देखेंगे लास्ट तक जाते हुए तो दोस्तों आप अलग अलग टाइप की बहुत सारी अलग अलग प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं, अलग अलग टाइप की वेबसाइट्स को बना सकते हैं। दोस्तों मैं यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर जो है वो अपने Server को इंस्टॉल करना चाहता हूँ अपने कंप्यूटर सिस्टम के अंदर, ताकि मैं यहाँ पर जो है WordPress को यूज कर सकूंगा। तो दोस्तों मैं यहाँ पर जो है सबसे पहले अपने कंप्यूटर सिस्टम के अंदर xampp को इंस्टॉल करने वाला हूँ, यानी कि अपाचे एंड MySQL को इंस्टॉल करने वाला हूँ। तो उसके लिए दोस्तों आपको अपने कंप्यूटर के कोई भी ब्राउजर को स्टार्ट करना होगा। लाइक दोस्तों मेरे पास यहाँ पर गूगल क्रोम है तो मैं गूगल क्रोम को स्टार्ट कर देता हूँ। गूगल क्रोम में जाने के बाद आपको सिंपल सा अपने सर्च में जाकर के लिखना है xampp। दोस्तों आप जाकर के लिख सकते हैं xampp, xampp download for Windows, जो भी आप लिखना चाहें। दोस्तों आपके पास यहाँ पर जो है apache friends dot O R G नाम की website आपको मिलेगी। सबसे पहला लिंक यही आएगा, इस पे आपको दोस्तों बस क्लिक करना है, जिससे कि आपके सामने डाउनलोड्स का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ दोस्तों आपके सामने xampp सॉफ्टवेयर है, xampp यानी कि क्रॉस प्लेटफॉर्म पे अपाचे, MySQL, PHP और पर्ल आपको मिलते हैं। कुल मिला के फोर सॉफ्टवेयर है दोस्तों, चार सॉफ्टवेयर है जो क्रॉस प्लेटफॉर्म है, यानी कि आप विंडोज को यूज करते हुए अगर आप दोस्तों अपना Server बना रहे हैं तो आपके उस Server को यूज किया जा सकता है थ्रू लाइनक्स भी, थ्रू मैक के थ्रू भी। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपके कंप्यूटर सिस्टम का जो ऑपरेटिंग सिस्टम है विंडोज है, तो दोस्तों आप इनमें से किसी को डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसे दोस्तों लाइनक्स के लिए यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, मैक है तो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो अलग अलग ऑपरेटिंग सिस्टम के अलग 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 आपके पास यहाँ पर कुछ सॉफ्टवेयर है, आपको जो सही लगे आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों मेरे पास यहाँ पर विंडोज है, तो दोस्तों यहाँ पर मैं इस बटन के ऊपर क्लिक कर दूंगा। डाउनलोड 64 बिट्स के ऊपर आप दूसरे भी ले सकते हैं, लाइक 7.3, 7.4, 8.0.9, तो जो भी आपको सही लगे आप उनको यूज कर सकते हैं। ठीक है, मैं यहाँ पर दोस्तों इस बटन के ऊपर क्लिक कर दूंगा, जिससे कि यहाँ मेरे कंप्यूटर सिस्टम के अंदर xampp जो है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे पास यहाँ डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। क्योंकि दोस्तों मेरे कंप्यूटर में ये ऑलरेडी इंस्टॉल है तो मैं इसको यही कैंसिल कर देता हूं, मुझे अभी इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है, मैं रोक देता हूं। दोस्तों जब आप इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करेंगे, लाइक जब जब भी आप अपने कंप्यूटर में xampp को इंस्टॉल करेंगे तो दोस्तों उसके लिए आपको एक चीज ध्यान रखनी होगी कि आपको अपने xampp को सी ड्राइव में इंस्टॉल नहीं करना है। डी ई जो भी आपकी ड्राइव है वहां आप इसको क्रिएट कर सकते हैं, वहां आप उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके पीछे एक छोटा सा लॉजिक यही है कि दोस्तों अगर आपने सी ड्राइव में अगर इसको इंस्टॉल कर दिया xampp को, तो xampp जो है अपने आप में एक टाइप का Server है। और दोस्तों जितने भी प्रोजेक्ट्स अब आप आगे जाके बनाएंगे पीएचपी को यूज करते हुए या WordPress को यूज करते हुए, तो दोस्तों वो सारे आपको अपने Server नाम, Server का जो फोल्डर है xampp नाम का एक फोल्डर क्रिएट होगा, उसके अंदर आपको डालने होंगे। बाय द वे दोस्तों ऐसा कभी हो कि आपकी कंप्यूटर की सी ड्राइव जो है करप्ट हो जाए तो उस सिचुएशन में आपके जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं वो सारे के सारे वेस्ट हो जाएंगे। तो इसलिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बस सजेस्ट करना चाहता हूँ कि आप सी ड्राइव की जगह डी ई जो भी आपके कंप्यूटर सिस्टम पे ड्राइव फ्री हो वहां आप उसको क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों इसके ऊपर जब आप डबल क्लिक करेंगे आपसे पूछेगा, बस आपको डी ड्राइव सेलेक्ट करना है, बाकी सिंपल है, नेक्स्ट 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 फिनिश कर देंगे, जिससे कि दोस्तों आपके कंप्यूटर के जो डी ड्राइव है या ई ड्राइव है तो वहां पर एक xampp नाम का फोल्डर बन जाएगा और उसके अंदर बहुत सारे फोल्डर्स आपको और मिलेंगे। तो दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूं, जब मैंने इसको डाउनलोड किया है तो मेरे कंप्यूटर सिस्टम के अंदर यहाँ जो दोस्तों डी ड्राइव है वहां पर एक xampp नाम का फोल्डर क्रिएट हो चुका है।
सिंपल सा है दोस्तों, मुझे इसके ऊपर क्लिक करना है। आप यहाँ पर देखेंगे बहुत सारे फोल्डर है। सबसे इंपॉर्टेंट फोल्डर है दोस्तों आपके पास H T docs. H T docs अपने आप में एक Server है, यानी कि अब आप आगे जाते हुए जो भी काम करेंगे थ्रू PHP या फिर आप WordPress को यूज करते हुए, तो दोस्तों आपका जो कंप्लीट प्रोजेक्ट है वो इस htdocs के अंदर जाकर के स्टोर होता है। यहाँ पर मेरे पास कुछ डेमो फाइल्स होंगी, कुछ डेमो प्रोजेक्ट्स हो सकते हैं। अभी दोस्तों इसी वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जब आप WordPress को डाउनलोड करेंगे तो आप उसको भी यहाँ पर ही अपने सेटअप को चलाएंगे, या कह सकते हैं आपको अपनी फाइल्स यहीं पर ला करके रखनी होगी। तो दोस्तों यहाँ पर जो है मैं वापस चल रहा हूँ गूगल क्रोम के पास। यहाँ पर जो मैंने इंस्टॉल किया है xampp तक मैं आ चुका हूँ, xampp के अंदर htdocs में मैं आ चुका हूँ, यानी कि ये मेरा काम कंप्लीट हो चुका है। इसी तरीके से दोस्तों यहाँ आप जो देख रहे हैं xampp, तो इस xampp software को भी मुझे पहले चलाना पड़ेगा। ठीक है, xampp चलाने के लिए आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा दोस्तों, सिंपल सा है, xampp जाकर के आपको टाइप करना पड़ेगा। xampp का अपने आप में एक कंट्रोल पैनल आएगा जब आप इसको डाउनलोड कर लेंगे उसके बाद। तो दोस्तों मेरे कंप्यूटर सिस्टम पे xampp जो है वो आपके सामने अभी ओपन हो जाएगा और उसमें मुझे दो चीजें ऑन करनी पड़ेगी। एक दोस्तों मैं यहाँ ऑन करने वाला हूँ अपना Server और दूसरा मैं यहाँ पर ऑन करूंगा अपना MySQL। तो दोस्तों यहाँ पर जो है वो मैं स्टार्ट करने वाला हूँ, यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ मैं स्टार्ट करने वाला हूँ अपना अपाचे। अपाचे यानी कि अपने आप में Server है। दोस्तों मैं इस बटन पे क्लिक करूंगा, ये अपाचे को स्टार्ट कर देगा। इसी तरीके से दोस्तों ये जो MySQL देख रहे हैं इसके आगे जाकर के भी मुझे स्टार्ट करना पड़ेगा, उससे कि मेरा MySQL भी स्टार्ट हो जाएगा। और इसके बाद मैं इसको मिनिमाइज कर देता हूं। ठीक है, उसके बाद दोस्तों एक नए टैब में आएंगे और आप जाकर के चेक करेंगे कि आपका Server और MySQL start हो चुका है या नहीं। तो दोस्तों आप जाकर के लिख सकते हैं, यहाँ पर सिंपल सा है, Local Host लिखना है। Local Host यानी कि ये आपको ये दिखाता है कि आपका Server ऑन है या नहीं। तो दोस्तों मेरा Server ऑन है, बस मुझे यहाँ जाकर के लिखना था Local Host, या 127.0.0.1 भी आप लिख सकते हैं, ये भी आपको दिखाता है आपका Server ऑन है या नहीं। तो दोस्तों Local Host ये याद रखना, आपको क्या लिखना है यहाँ पर Local Host, ठीक है, Local Host। अब दोस्तों Local Host तो हो गया, इसके बाद अपन को देखना अपना MySQL। तो उसके उसके लिए आपको यहाँ पर जाकर लिखना होगा स्लैश और फिर आप लिख देंगे PHP my admin। बस आपको लिखना है PHP my admin बिना स्पेसेस के। तो आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर आपके पास में PHP my admin जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। आपके सामने यहाँ पर MySQL की विंडो मिल जाएगी। बहुत सारे आपके पास यहाँ पर प्रोजेक्ट्स आपको दिख जाएंगे जो पहले से कुछ बने हुए थे और कुछ आपको आगे जाते हुए क्रिएट करने पड़ेंगे। दोस्तों जब आप यहाँ पर WordPress को यूज करेंगे तो WordPress कहता है आपको कि उससे पहले आप एक अपना डेटाबेस क्रिएट करके रख दीजिए। तो दोस्तों मैं यहाँ पर एक डेटाबेस बनाने जा रहा हूँ, ठीक है।
डेटाबेस बनाने के लिए सिंपल सा इस न्यू बटन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। बस जैसे ही आप इस न्यू बटन पे क्लिक करेंगे आपसे नाम पूछेगा, डेटाबेस नेम, आप कुछ भी डाल सकते हैं दोस्तों। मैं लिख देता हूं S4SUREN, बस इतना लिख देता हूं। पीछे दोस्तों मैं WP लगा देता हूं, WP फॉर WordPress. आपको जो नाम लिखना है लिख सकते हैं। मैं लिख देता हूं S4SUREN WP और उसके बाद इसको क्रिएट कर देता हूं। बस इतना सा काम करना है दोस्तों। आप देखेंगे यहाँ पर अपने पास जो अपना एक प्रोजेक्ट बन चुका है S4SUREN WP नाम का, ये आपको याद रखना है। उसके अलावा दोस्तों आपके पास ये जो WordPress होता है, बाय डिफॉल्ट इसका यूजर नेम होता है रूट और पासवर्ड इसका होता है ब्लैंक। ठीक है, आपको ये तीन चीजें याद रखनी है। क्या क्या है, आपके डेटाबेस का नाम क्या है, S4SUREN WP, root है इसका यूजर नेम और पासवर्ड इसका बिल्कुल ब्लैंक है, कुछ नहीं है। आपको बस ये तीन चीजें याद रखनी है। अब दोस्तों आपके कंप्यूटर के अंदर अपना लोकल Server आपने बना दिया है। लोकल Server बना लेने के बाद दोस्तों आप वापस अपने गूगल पे आ सकते हैं, गूगल क्रोम में, और वहां जाकर के इस बार आपको लिखना होगा WordPress. ठीक है, WordPress, ठीक है, आपको सिंपल सा WordPress डाउनलोड कर दीजिए। जैसे दोस्तों इस WordPress डाउनलोड पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ जैसे ही क्लिक करेंगे WordPress dot O R G website पे, तो दोस्तों आप यहाँ पर नीचे देखेंगे डाउनलोड WordPress 5.8। आपको सिंपल सा इस बटन के ऊपर क्लिक कर देना है दोस्तों। यहाँ आपका WordPress जो है वो इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुका है। ठीक है, यहाँ पर ये डाउनलोड हो गया है और उसके बाद दोस्तों मुझे इसको इंस्टॉल करना है। तो मेरे पास जो है वो दोस्तों ये ऑलरेडी डाउनलोडेड भी है। ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, अपने डाउनलोड्स में जाते हैं। डाउनलोड्स के लिए दोस्तों मैं जाता हूं अपने डाउनलोड्स के अंदर। आप जाकर देखेंगे डाउनलोड्स में मेरे पास यहाँ पर WordPress 5.8 आ चुका है। बस दोस्तों मुझे क्या करना है, इसको यहाँ से मैं एक बार कॉपी कर लेता हूँ। ठीक है, और उसके बाद दोस्तों मुझे इसको लेकर के जाना है अपने xampp में। तो xampp कहाँ बनाया था दोस्तों अपन ने, डी ड्राइव के अंदर। ये रहा अपना xampp। xampp में आपको याद रखना दोस्तों कहाँ जाना होगा, एस टी डॉक्स के अंदर। एस टी डॉक्स में आ जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी इस फाइल को आप चाहें तो पेस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये आपके पास WordPress का एक सेटअप है। आप सिंपल सा इसके ऊपर राइट क्लिक कर सकते हैं। राइट क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आप कर सकते हैं एक्सट्रैक्ट टू WordPress 5.8। ठीक है, आगे क्योंकि जितनी बार आप डाउनलोड करेंगे वो नंबर आते जाएंगे, 1 2 मेरे पास इसके सेटअप टोटल 3 थे, तो यहाँ उसका कुछ नाम आ चुका है। दोस्तों आप लोग देखेंगे ये WordPress जो मैंने यहाँ पर इसको एक्सट्रैक्ट किया है तो ये आपके पास फोल्डर ये रहा। इसके अंदर दोस्तों आपके पास फिर से एक फोल्डर आता है WordPress, ठीक है, और इसके अंदर बहुत सारी फाइल्स हैं। दोस्तों मेरे काम का ये एक फोल्डर है, मैं इसको यहाँ से डिलीट करके बाहर ले जाता हूँ। इस तरीके से ये WordPress नाम का आपको फोल्डर दिखेगा। दोस्तों आप इसको रीनेम कर सकते हैं और आपको अपने प्रोजेक्ट का जो भी नाम रखना है, तो दोस्तों मैं प्रोजेक्ट का नाम रख रहा हूं S4SUREN। आपको जो नाम रखना है आप रख सकते हैं, मैं S4SUREN कर देता हूं। बस दोस्तों इतना सा ही काम करना था। आप देखेंगे S4SUREN, अच्छा ये फोल्डर अपने काम का नहीं, मैं डिलीट कर देता हूं।
S4SUREN फोल्डर के अंदर दोस्तों आपके पास यहाँ पर तीन फोल्डर है, जिसमें WP एडमिन है यानी कि WordPress का एडमिन, WordPress के कंटेंट, WordPress इंक्लूड्स और उसके बाद बहुत सारी फाइल्स जो हम लोग यूज करते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे जैसे कंटेंट्स, कंटेंट्स के अंदर आपके प्लगइन्स, थीम्स, इस टाइप से आपको अलग-अलग फोल्डर मिलेंगे। जैसे थीम्स में इसके अंदर बाय डिफॉल्ट तीन आपको थीम्स मिलती है। जैसे अभी 2021 चल रहा है तो दोस्तों पिछले तीन साल तक यानी 21 का, 20 का और 19 की थीम आपको यहाँ मिलेगी। अगर आप बाद में इसको यूज करेंगे नेक्स्ट ईयर अगर आप देखेंगे तो 22, 21 और 20 लास्ट तीन ईयर की आपको यहाँ पर थीम मिलती जाती है। तो इस टाइप से दोस्तों आपके प्रोजेक्ट का नाम क्या है, यहाँ पर S4SUREN, आपको ये याद रखना है, ठीक है। इसी टाइप से दोस्तों वापस मैं जाता हूं अपने क्रोम में। अब बाकी की सारी चीजें आप चाहें तो यहाँ से बंद कर सकते हैं, मुझे इनकी रिक्वायरमेंट नहीं है, मैं इन सभी को बंद कर देता हूँ। दोस्तों आपको यहाँ पर जाकर के क्या लिखना है बस इस बार, क्योंकि आपने xampp ऑन कर रखा है, याद रखिएगा xampp ऑन है तभी चलेगा। और आप यहाँ जाकर के लिखेंगे Local Host, Local Host जो कि आपका लोकल Server है, स्लैश आपके प्रोजेक्ट का नाम। दोस्तों प्रोजेक्ट का नाम रखा था आपने S4SUREN। आप सिंपल सा इतना लिख देने के बाद जब ओके कर देंगे, एंटर कर देंगे, तो दोस्तों यहाँ पर आपका वो जो प्रोजेक्ट है, WordPress का प्रोजेक्ट है जिसका नाम आपने S4SUREN क्रिएट कर रखा है, वो आपका यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा। और ये आपका एक टाइप का सेटअप होगा जिसके थ्रू आप अपने WordPress को यहाँ पर इंस्टॉल करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ आप देख रहे होंगे सबसे पहले यहाँ एक लैंग्वेज पूछा जा रही है, कौन सी लैंग्वेज लेना चाहते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पर इंग्लिश यूएस ही रख लेता हूँ और उसके बाद कर देता हूँ कंटिन्यू। कंटिन्यू करूंगा दोस्तों ये मुझे कहेगा कि आपको एक तो डेटाबेस का नाम पता होना चाहिए, उसके अलावा यूजर नेम और पासवर्ड पता होना चाहिए, डेटाबेस का होस्ट पता होना चाहिए। तो बस ये तो हमें पता है। इसके लिए डेटाबेस का नाम अपन ने क्या रखा था दोस्तों, S4SUREN WP। यूजर नेम इसका क्या रखा था अपन ने, रूट जो बाय डिफॉल्ट होता है, पासवर्ड इसका क्या था, ब्लैंक। और दोस्तों ये होस्ट कौन सा है, तो लोकल Local Host है, क्योंकि लोकल Server पे अभी हम लोग बना रहे हैं। इसको लास्ट में जाते हुए हम लोग इसको अपलोड करेंगे अपने Server पे होस्टिंग के लिए। तो दोस्तों बस मुझे यहाँ पर करना है लेट्स गो। लेट्स गो जब आप करेंगे कुछ चीजें पूछेगा। ये बोला डेटाबेस का नेम क्या है, तो दोस्तों अपन ने रखा था S4SUREN WP, है ना, ये आपको याद होगा, ये अपन ने रखा था अपने डेटाबेस का नाम जो यहाँ आप देख सकते हैं, ये रहा S4SUREN WP। इसी टाइप से दोस्तों उसके अंदर आप देखेंगे user name, user name by default क्या होता है दोस्तों, रूट, मैंने आपको अभी बताया था। पासवर्ड क्या होता है दोस्तों, पासवर्ड अपने पास कुछ भी नहीं है, पासवर्ड अपना बिल्कुल पूरा का पूरा ब्लैंक होगा। उसके बाद है आपके पास Local Host, आपके पास जो डेटाबेस का होस्ट कौन सा होगा दोस्तों, तो Local Host ही है। उसके बाद बोलता है table prefix. Table prefix security के लिए है कि आपकी जो टेबल्स बनेंगी इस डेटाबेस के अंदर जो टेबल्स बनेंगी उससे पहले आप कुछ लगाना चाहते हैं क्या, कुछ भी ले सकते हैं। तो दोस्तों मैं लिख देता हूं यहाँ पर S4S, ऐसे लिख देता हूं S4S और अंडरस्कोर करके आपकी जो फाइल्स हैं वो बनेंगी। यहाँ पर बाय डिफॉल्ट लिखा था WP।
तो आप यहाँ पर जो भी प्रीफिक्स लगाना चाहते हैं आप लगा सकते हैं। आपकी जो डिफॉल्ट टेबल का नाम आएगा उससे पहले एस फॉर एस अंडरस्कोर लगा हुआ होगा, बस सिंपल सा इतना आपको याद रखना है। उसके बाद दोस्तों आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करेंगे तो ये पूछेगा कि इसको इंस्टॉल कर दूं क्या, आप इसको रन कर दीजिए, रन द इंस्टॉलेशन. तो इससे दोस्तों ये बैकग्राउंड में इंस्टॉल हो चुका है। बस आपसे दो तीन चीजें और पूछ रहा है। ये कह रहा है आपको अपने प्रोजेक्ट का नाम क्या रखना है, ठीक है। जैसे मैंने S4SUREN प्रोजेक्ट का नाम रखा, फोल्डर का नाम रखा। अब जरूरी नहीं कि मेरे website का नाम भी वही हो, तो आप क्या नाम रखना चाहते हैं, अपनी website का टाइटल क्या रखना चाहते हैं वो आपको बताना है। तो इस तरीके से दोस्तों आपको यहाँ पर जो अपनी साइट का टाइटल बताना होगा। आप कुछ भी नाम रख सकते हैं दोस्तों, जैसे मैं रख देता हूँ S4SUREN, ठीक है, S4SUREN. इस टाइप से आप अपनी website का एक टाइटल यहाँ पर बता सकते हैं। उसके बाद दोस्तों एडमिन पैनल के लिए आप अपना यूजर नेम यहाँ पर रख सकते हैं। तो दोस्तों मैं इसका एडमिन ही यूजर नेम रख देता हूँ। पासवर्ड दोस्तों ये पूछ रहा है तो मैं यहाँ पर इसका पासवर्ड भी एडमिन ही कर देता हूँ, एडमिन इसका पासवर्ड हो जाएगा। हालांकि वो वेरी वीक बोल रहा है बट चलाते हैं अपन। उसके बाद दोस्तों confirm use of weak password है, आप ये बता सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर your email address है तो मैं ऐसे ही कुछ भी लिख देता हूँ, ठीक है, at the rate Gmail dot com इस टाइप से। और बाद में यहाँ पर दोस्तों एक चीज और इंपॉर्टेंट है, वो आपको ध्यान रखना है, यहाँ आपको ऑन नहीं करना है सर्च इंजन विजिबिलिटी, यानी कि सर्च इंजन विजिबिलिटी रखनी है नहीं रखनी है। अगर आपने दोस्तों गलती से इसको ऑन कर दिया तो गूगल आपके इस website के कंटेंट को सर्च करके आपके यूजर को डिस्प्ले नहीं कर पाएगा, तो इसलिए आप इसको ऑफ ही रखिएगा। उसके बाद दोस्तों सिंपल सा Install WordPress आप इस बटन के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों कुछ चीजें वेरीफाई करेगा और वेरीफाई कर लेने के बाद में बैकग्राउंड के अंदर ये उसका एक सेटअप चलाएगा, आपकी वेबसाइट्स बन जाएगी और साथ में दोस्तों उसका एक एडमिन पैनल भी बन जाएगा। जैसा आप यहाँ पर देख सकते हैं उसका एक एडमिन पैनल भी बन चुका है। आप चाहते हैं तो उसको सेव रख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप इस एडमिन पैनल को लॉगिन भी कर सकते हैं। तो जैसे ही दोस्तों आप इसको लॉगिन करेंगे ये आपसे एडमिन उसका यूजर नेम और पासवर्ड पूछ रहा है। दोस्तों मेरे पास एडमिन एडमिन रखा हुआ है, मैं इसको लॉगिन कर लेता हूँ। आप देखेंगे यहाँ पर इसका जो पासवर्ड हो सकता है कुछ और हो, तो दोस्तों मैं यहाँ पर एडमिन रख लेता हूँ और उसके बाद मैं इसको जब लॉगिन करूंगा तो आप देखेंगे दोस्तों आपने जो website बनाई थी S4SUREN के नाम से, वो आपकी website बन चुकी है और साथ में आप उसके एडमिन पैनल के अंदर आ चुके हैं, एडमिन पेज के अंदर आप यहाँ आ चुके हैं। इसी तरीके से दोस्तों मैं इस वेबसाइट्स को ऑन करके दिखा देता हूं आपको कि आपकी वेबसाइट्स कैसे बनी है। तो दोस्तों मैं जाकर ये लिख दूंगा यहाँ पर local host slash S for Suren, आपको बस इतना ही लिखना है दोस्तों। एंटर करेंगे, आप देखेंगे ये एक्चुअल में आपकी वेबसाइट्स बन चुकी है। और यहाँ अगर आप जाकर के देखेंगे तो दोस्तों ये उसका एडमिन पैनल है और यहाँ पर अपन बात करें डैशबोर्ड। दोस्तों आपकी इस website में जो कुछ भी अब आपको चेंजेस करने वो सारे हम लोग यहीं से करेंगे। एडमिनिस्ट्रेटर जो है इस website का वो यहाँ पर कुछ चेंजेस करेगा। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पर चाहते हैं, जैसे ये थीम, जैसे मैं आपको अभी पहले भी कह रहा था कि यहाँ पर ये जो थीम आपको मिल रही है वो दोस्तों आपको लेटेस्ट मिलेगी 2021 की।
आप चाहते हैं बाय द वे थीम को चेंज करना, आपको अगर ये ठीक नहीं लग रही है तो दोस्तों अपीयरेंस के अंदर आपको ऑप्शन मिलता है थीम, जो मैं आपको दिखा चुका हूं वहां पर तीन थीम आपके पास ऑलरेडी अवेलेबल थी। तो दोस्तों ये तीन थीम आपके पास ये रही जो आपके पास है 21 की है, 19 की और 20 की। जो आपको चाहिए दोस्तों उसके ऊपर आप एक्टिव कर सकते हैं। जैसे ही ये आपकी थीम यहाँ से एक्टिव हो जाएगी दोस्तों, आपकी वेबसाइट्स पे जाकर के आप इसको फिर से रिफ्रेश करेंगे, आप देखेंगे दोस्तों थीम ही चेंज हो चुकी है। ऐसी दोस्तों अगर आपको लगता है यहाँ पर 19 वाली लेनी थी, आप इसको यहाँ से एक्टिव कर सकते हैं दोस्तों। अब अगर आप देखेंगे एक्टिव हो जाने के बाद आपकी website यहाँ पर उसका लेआउट और चेंजेस हो चुका है। दोस्तों आपके पास लिमिटेड थीम यहाँ पर तीन ही मिलती है। अगर आप इंटरनेट कनेक्टेड हैं तो उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से प्लस करके और कुछ थीम भी ले सकते हैं। उसके लिए दोस्तों याद रखिएगा इंटरनेट कनेक्ट होना जरूरी है। आप जब भी थीम ले रहे हैं, डाउनलोड करें तो आपके पास ये होना जरूरी है। यहाँ पे आप नीचे दोस्तों देख सकते हैं बहुत सारे आपके पास अलग अलग थीम यहाँ पर अवेलेबल है। तो दोस्तों आप यहाँ पर सपोज ये लेना चाह रहे हैं, ठीक है, तो मुझे यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, इसको इंस्टॉल करना है। जब मैं इसको इंस्टॉल करूंगा तो दोस्तों ये जो थीम है वो WordPress की website से मेरे कंप्यूटर सिस्टम के जो डी ड्राइव पे xampp बना था और xampp में एच टी डॉक्स के अंदर जो दोस्तों मैंने एक आ, फोल्डर बनाया था S4SUREN के नाम से, तो मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों अपन ने S4SUREN के नाम से प्रोजेक्ट बनाया था और इसके अंदर कंटेंट्स, इसमें दोस्तों आपके पास ये जो थीम थी इसके अंदर अभी तक आपके पास ये थीम थी जो मैं आपको पहले दिखा चुका था। अभी आपने जो ये लिया इंस्पिरो, तो दोस्तों ये थीम आपकी अभी यहाँ पर क्रिएट हुई है, ठीक है। तो मैं वापस जाता हूँ और आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कि ये आपकी थीम यहाँ पर इंस्टॉल हो चुकी है। आपको बस उसको क्या करना है, एक्टिव करना है। दोस्तों जैसे ही आप इसको एक्टिव करेंगे, अब आप यहाँ आकर के देखेंगे फिर से दोस्तों अगर आप इसको रिफ्रेश करेंगे तो बिल्कुल अलग टाइप का लेआउट आपकी website का हो चुका होगा। जो आपने बोला था उस टाइप की website ये बन चुकी है। इसी टाइप से अगर आपको दोस्तों लग रहा है कोई और थीम आपको चाहिए, आप फिर से इसमें प्लस बटन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। नीचे जाएंगे दोस्तों बहुत सारी थीम आपको और मिल जाएगी जो आप लेना चाहें। बस आपको सिंपल सा उसके ऊपर इंस्टॉल बटन के ऊपर क्लिक करना है, जिससे कि ये थीम जो है वो WordPress की website से आपके कंप्यूटर सिस्टम के आपके प्रोजेक्ट के थीम्स में आकर के स्टोर हो जाएगी। दोस्तों यहाँ पर मैं इसको इंस्टॉल कर रहा हूँ। ये इंस्टॉलेशन के साथ साथ मैं यहाँ दिखा देता हूँ, यहाँ आपको फिर से वो जो अपने ली है वो यहाँ आपको दिख जाएगी, ठीक है। बस आपको क्या करना होगा, उसको जाकर के फिर से एक्टिव करना होगा। जैसे इसको एक्टिव करेंगे दोस्तों आप देखेंगे आपका टेम्पलेट फिर से यहाँ पर चेंज हो चुका होगा। तो यहाँ पर आप जो थीम है वो और अलग अलग टाइप की ले सकते हैं। इसमें ब्लॉग दिखा रहा है और भी कुछ चीजें हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप लोगों ने देखा है कि कैसे हम लोग WordPress को अपने कंप्यूटर सिस्टम पे यूज कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं। उससे पहले xampp को भी हम लोगों ने देखा है। तो दोस्तों वेबसाइट्स बनाने की स्टार्टिंग आप लोगों ने कर दी है।
आपने अपने कंप्यूटर सिस्टम के अंदर WordPress को यूज कर लिया, इंस्टॉल कर लिया है, आपने अपना एक प्रोजेक्ट भी बना दिया है। लेकिन दोस्तों अभी बहुत सारी चीजें बाकी पड़ी है जो हमें यहाँ पर चेंजेस करने हैं। तो इस तरीके से दोस्तों ये जितने भी चीजें हैं या जो भी पॉइंट्स आप देख रहे हैं, अलग-अलग ऑप्शंस आप देख रहे हैं, जैसे यहाँ पर पोस्ट है, मीडिया है, पेजेस है, कमेंट्स है, अपीयरेंस में भी दोस्तों आप देख सकते हैं थीम है, कस्टमाइज है, विजेट है आपके पास, मेन्यूज है, या और भी आप जो देखते हैं ऑप्शंस, ये सारे ऑप्शंस दोस्तों हम लोग एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं अपने अगले वीडियो में। तो इस तरीके से दोस्तों आज इस वीडियो में इतना ही करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.